नमस्कार, आज इस Video में हम Class 12 की पुस्तक अंतरा भाग दो के पाठ दो सुमिरिनी के मनके के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें सुमिरिनी के मनके नाम से तीन लघु निबंध Balak Bach Gaya, घड़ी के पुर्जे और ढेले चुन लो पाठ्य पुस्तक में दिए गए हैं। इस Video में हम जो पहला पाठ है Balak Bach Gaya उसको संकलित करेंगे इस Video में और उसकी व्याख्या मैं आपको यहाँ पर दूंगी। साथ ही साथ पाठ की समाप्ति के बाद इसी से संबंधित प्रश्नोत्तरों की चर्चा भी करूंगी। तो अब हम बिना किसी देरी के पाठ की ओर बढ़ते हैं और पाठ का नाम है Balak Bach Gaya. और पाठ की ओर बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपसे यही कहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्द से जल्द SUBSCRIBE कर लीजिए, ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। साथ ही साथ मेरे Video को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और Video को, इस पाठ को अच्छी तरीके से समझने के लिए Video को पूरा ज़रूर देखें। तो ये जो Balak Bach Gaya है, जो हम इसका पहला भाग ले रहे हैं, उसमें क्या है कि इस लघु निबंध का प्रतिपाद्य यही है। लघु निबंध यानी यहाँ छोटे-छोटे निबंधों को संकलित किया गया है और इसका मतलब यही है कि यहाँ पर जो लेखक है चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी, वो इनके माध्यम से यही बताना चाहते हैं कि शिक्षा ग्रहण की सही उम्र क्या है। लेखक का मानना है कि हमें व्यक्ति के विकास के लिए शिक्षा को प्रस्तुत करना चाहिए, शिक्षा के लिए मनुष्य को प्रस्तुत नहीं करना चाहिए। हमारा लक्ष्य है मनुष्य और मनुष्यता को बचाए रखना होना चाहिए। यानी एजुकेशन का मतलब सिर्फ अपना आईक्यू लेवल स्ट्रॉन्ग करना और अपनी क्वालिफिकेशन को बढ़ाना नहीं है, हमारे अंदर ह्यूमैनिटी भी, हमारे अंदर की मनुष्यता भी कायम रहनी चाहिए। यदि मनुष्य बचा रहेगा तो वह समय आने पर शिक्षित भी हो जाएगा। बचा रहना है अर्थात जीवित नहीं, बचा रहना अर्थात अपने अंदर की मनुष्यता को बचाए रखना। लेखक ने उदाहरण देकर ये बताने की कोशिश की है कि हमें बच्चे पर शिक्षा लादनी नहीं चाहिए, बल्कि बच्चे के मन में शिक्षा के प्रति रुचि उत्पन्न करनी चाहिए और हमें शिक्षा का बर्डन उसके ऊपर नहीं डालना चाहिए। हमें उसके अंदर एक इंटरेस्ट जगाना चाहिए ताकि वो शिक्षा की ओर अपने आप ही अग्रसर हो। तो यहाँ जो लेखक है गुलेरी जी, उन्होंने बहुत ही आसान से उदाहरण के माध्यम से जो ये Balak Bach Gaya है इसको समझाने की कोशिश की है। और यहाँ पर वो शुरू करते हैं कि लेखक कहते हैं, घटना का वर्णन करते हुए कहते हैं कि एक स्कूल का वार्षिक उत्सव था। वार्षिक उत्सव एनुअल फंक्शन था और लेखक को वहाँ बुलाया गया था, एज अ गेस्ट वहाँ बुलाया गया होगा। वहाँ के प्रधान अध्यापक यानी हेड मास्टर के आठ वर्षीय पुत्र की नुमाइश की जा रही थी। अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, नुमाइश शब्द यानी एग्जीबिशन, नुमाइश की जा रही थी, नुमाइश शब्द का प्रदर्शन किया जा रहा था। किस तरह का प्रदर्शन किया जा रहा था?
उसका मुंह पीला था, आंखें सफ़ेद थी और वह नीचे की ओर झुकी रहती थी। यानी वो स्टेज पे खड़ा है, लोगों के सामने खड़ा है और उसकी किसी तरह की कोई प्रेजेंटेशन है और वो आंखें झुकी हुई क्यों हैं, आंखें सफ़ेद क्यों हैं, उसका मुंह पीला क्यों है, इसका मतलब वो घबराया हुआ है, वो नर्वस है। एक बालक के ज्ञान को जांचने के लिए तरह तरह के प्रश्न पूछे जा रहे थे। अब ऑब्वियस है, एक नॉर्मल कोई स्टूडेंट हो तो उसके ऊपर इतना प्रेशर नहीं होता, ऊपर से वो हेडमास्टर का बच्चा है, वो स्टेज पर है, तो एक तो कॉन्फिडेंस की कमी, मॉरल डाउन हो रहा होगा, ऊपर से उसके ऊपर इतना बर्डन है कि उसके जो फादर हैं वो प्रधान अध्यापक हैं, तो ये उसका लाजमी है कि कोई चीज़ गलत हो गई तो उसका, उसके पिता की छवि खराब होगी। उस बालक के ज्ञान को जांचने के लिए तरह तरह के प्रश्न पूछे जा रहे थे और वह उनके उत्तर दे रहा था। बालक ने धर्म के दस लक्षण बता दिए, नौ रसों के उदाहरण दे दिए। उसने पानी के चार डिग्री के नीचे ठंडक में फैल जाने का तथा उससे मछलियों की प्राण रक्षा के कारण को भी बता दिया। यानी उससे जिस भी तरह के Question पूछे जा रहे थे, जिस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे थे, मतलब लेखक देखकर साफ समझ गया रटे रटाए हैं और हर चीज़ का बच्चा जो है आंसर दे रहा है। चंद्र ग्रहण का कारण भी बताया तथा इंग्लैंड के राजा हेनरी की स्त्रियों के नाम भी उसने बता दिए। उसने पेशवाओं के राज के काल के बारे में भी बता दिया। फिर बालक से पूछा गया, यानी उससे जितने भी प्रश्न पूछे गए उसने सबका उत्तर दिया। फिर बालक से पूछा गया, तू क्या करेगा? बालक सिखाया गया उत्तर सुना दिया और उस बालक ने जो उसको उत्तर रटा रखा था वो उस आंसर उसने दे दिया। मैं जीवन भर लोगों की सेवा करूंगा। अब आप खुद सोचिए, आठ साल का बच्चा है, उसको क्या पता कि सेवा क्या वर्ड है, किस तरीके से सेवा करते हैं, लेकिन उसको वो आंसर रटवा रखा था, वो उत्तर रटा हुआ था और उसने वो उसका आंसर दे दिया। सभी उपस्थित लोगों ने उसकी बुद्धि चातुर्य की प्रशंसा की। उसके पिता जो हेडमास्टर थे का हृदय उल्लास से भर गया, यानी बहुत प्राउड फील कर रहे थे। एक बूढ़े महाशय ने उसके सिर पर हाथ फेर कर आशीर्वाद दिया और इनाम मांगने को कहा। बालक का पिता और अध्यापक इसी उत्सुकता में थे कि बालक कौन सी पुस्तक मांगता है। अब ऑब्वियस ही है कि सब सोच रहे इतना इंटेलिजेंट, इतना शार्प माइंड है तो पढ़ने में रहता होगा, हमेशा पढ़ाई लिखाई में घुसा रहता होगा, तो ये कुछ ऐसी ही चीज़ मांगेगा जो पढ़ाई लिखाई से संबंधित हो। तो सबकी एक एक्सपेक्टेशन बन जाती है, सबकी एक उम्मीद लग जाती है। तो वो उम्मीद सबकी ये थी कि ये तो भाई इतना शार्प माइंड है तो चौबीस घंटे पढ़ाई लिखाई में रहता होगा, तो ये कुछ ऐसी एजुकेशन से रिलेटेड कोई बुक वगैरह मांगेगा। बालक मन में बनावटी और असलियत की लड़ाई लड़ रहा था, यानी वो बनावटी यानी वो शो ऑफ करना कि वो पढ़ाई में बहुत तेज़ है। देखो बच्चा बच्चा ही होता है, कितना ज़्यादा भी वो पढ़ाई में इन्वॉल्वमेंट अपनी क्यों ना दिखाए, लेकिन एक बालक बुद्धि बालक बुद्धि होती है।
तो वह अपने असली रूप पर उतर आया और बोला, मैं लड्डू लूँगा। यानी जो उससे एक्सपेक्ट किया जा रहा था उसके अपोजिट ही उसने, यानी बच्चे का स्वभाव है, वो कितनी भी उसके ऊपर आर्टिफिशियल चीज़ परत चढ़ाने की कोशिश की जाए, कितनी भी कृत्रिम कृत्रिमता उसके ऊपर लादने की कोशिश की जाए, उसके अंदर का बच्चा निकल कर बाहर आएगा ही आएगा और वो हुआ ही। उसने मांगा लड्डू। उसकी इच्छा सुनते ही पिता और अध्यापक निराश हो गए, क्योंकि उनको एक्सपेक्ट था कि ये कोई बुक मांगेगा, वह तो उससे किसी आदर्शवादी चीज़ मांगने की बात की आशा कर रहे थे। वह बच्चे की आंतरिक भावना को नकार रहे थे, यानी वो एक्सपेक्ट एक्सपेक्ट करना नहीं चाह रहे थे कि ये बच्चा है। वो सोचे थे ये पढ़ाई लिखाई में इंटेलिजेंट है तो इससे रिलेटेड ही कोई चीज़ या वस्तु ये मांगेगा। बच्चे द्वारा लड्डू मांगा जाना उसकी जीवित पुकार की निशानी थी कि ये बच्चा अभी बचा हुआ है, ये बच्चा बच गया। यानी ये जो कृत्रिमता का मुलम्बा इसके ऊपर चढ़ा रखा था, पढ़ाई लिखाई ये सब, ये अभी बच्चा बचा हुआ है। हम बालक पर कृत्रिमता को देर तक लाद नहीं सकते, बच्चे को बच्चा ही बना रहने देना चाहिए। तो यहाँ पर ये जो पाठ है Balak Bach Gaya, ये यहाँ समाप्त होता है और ये अत्यंत ही सरल पाठ है। एक उदाहरण के माध्यम से यहाँ पे लेखक ने बहुत ही सरल भाषा में इसे समझाने की कोशिश की है और मैं भी आशा करती हूँ कि आपको ये पाठ बहुत अच्छे से समझ भी आया होगा। उसके बाद भी अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत या परेशानी हो या आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट अवश्य करें, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगी। साथ ही साथ अब हम बिना किसी देरी के इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की ओर बढ़ते हैं और पहला प्रश्न कुछ इस प्रकार है कि बालक से उसकी उम्र और योग्यता से ऊपर के प्रश्न कौन से प्रश्न कौन कौन से प्रश्न पूछे गए। तो सबसे पहले प्रश्न उत्तरों के बारे में बात कर लेते हैं कि प्रश्न उत्तर जब भी आपको कोई ऐसा लगे कि जिसका आंसर आप पॉइंट में दे सकते हैं तो आप पॉइंट में दीजिए। अगर आपको लग रहा है पैराग्राफ में कंफर्टेबल है तो आप पैराग्राफ में दीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए कि जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है यानी पूरे को अंडरलाइन कर दे, लेकिन आपको कोई लगे कि ये वर्ड या ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है, तो उसको अंडरलाइन कर लीजिए। तो इसका आंसर कुछ इस प्रकार है कि उससे निम्नलिखित प्रश्न पूछे गए कि धर्म के कितने लक्षण हैं, उनके नाम बताइए, रस कितने हैं, उदाहरण दीजिए। तीसरा प्रश्न पूछा गया पानी के चार डिग्री नीचे शीतलता फैल जाने का क्या कारण है। चौथा पूछा गया चंद्र ग्रहण का वैज्ञानिक कारण बताइए। पांचवा इंग्लैंड के राजा हेनरी आठवें की स्त्रियों यानी पत्नियों के नाम बताइए। और लास्ट पूछा गया पेशवाओं के शासन की अवधि के बारे में बताइए। ये अत्यंत आसान था, जितना आपको याद रहते हैं आप उतनी कीजिए, कोशिश कीजिए आप सारे लिखिए क्योंकि ये कोई इतनी रटने वाली चीज़ नहीं है। अगला प्रश्न है बालक ने क्यों कहा। देखिए मैं बार बार आपसे यही कहती हूँ कि जब भी आपको कोई पाठ या कोई पोएम अच्छे से समझ आ जाती है तो आपको कहीं से भी कोई भी प्रश्न उठकर आ जाए, किसी भी तरीके से भाषा उसकी घुमा दी जाए, किसी भी तरीके से वो पूछ लिया जाए, अगर आपको वो समझ आ गया और आपको उसका आंसर आता है तो आप बड़ी ही सरलता से लिख सकते हैं।
बालक ने क्यों कहा कि मैं याव जन्म लोक सेवा करूंगा? याव जन्म यानी जीवन भर। अब मैंने पहले ही बताया था जब मैं आपको पाठ समझा रही थी कि उसको ये आंसर रटा दिया गया था, उसको खुद को भी इसका मतलब नहीं पता था कि सेवा क्या होती है। तो यहाँ पर भी यही उत्तर है कि जब बालक से पूछा गया कि तू क्या करेगा, तो उसने सीखा सिखाया उत्तर दे दिया कि मैं या जन्म लोक सेवा करूंगा, अर्थात मैं जीवन भर लोगों की सेवा करूंगा। बालक ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि उसे यही उत्तर सिखाया गया था। वह बालक अपने उत्तर का सही मतलब भी नहीं जानता होगा, यह उत्तर उसका अपना नहीं था। अगला प्रश्न है, बालक द्वारा इनाम में लड्डू मांगने पर लेखक ने सुख की सांस क्यों भरी? सुख की सांस क्यों भरी थी लेखक ने? क्योंकि उसे महसूस हो गया था कि ये बालक अभी भी बचा हुआ है। ये इसके ऊपर जो कृत्रिमता का पुलम्बा चढ़ा रखा था, जो रटे रटाए उत्तर ये दे रहा था, ये रटी रटाई बातें कर रहा था, जिसका इसको खुद को भी आंसर नहीं पता है, जिसका इसको खुद को भी अर्थ नहीं पता है। और मतलब ये जैसे आप लोगों ने थ्री इडियट्स भी देखी होगी, उसमें भी क्या था, वो उसकी एक स्पीच होती है और वो स्पीच को समझता नहीं है, बस रट कर उसको सुना देता है और उसकी कितनी इंसल्ट होती है। तो यहाँ पर भी वो बच्चे के साथ यही सब चीज़ें हो रही थी, उसको इन चीज़ों का मतलब भी नहीं मालूम था और वो इन चीज़ों के बारे में बोल रहा था। जब उसने अपना बचपना दिखाया, उसने कोई ऐसी चीज़ ना मांग कर उसने लड्डू मांगा, तो लेखक को लगा कि हाँ अब ये बालक बच गया और उसने गहरी सांस ली। अगला प्रश्न है, बालक की प्रवृत्तियों का गला घोटना, यानी जो उसके एक्चुअल जो बच्चे के जो खुद के स्वाभाविक हाव भाव है अनुचित है। पाठ में ऐसा आभास किन स्थलों पर होता है कि उनकी प्रवृत्तियों का गला घुट जाता है? तो बहुत सी जगह पे, बहुत से स्थलों पर ये आभास होता है। आप अपनी तरफ से भी लिख सकते हैं, मैं कुछ पॉइंट्स बता देती हूँ। जब बालक से ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं जिनको समझने में, उत्तर देने में अभी उसकी आयु नहीं है, यानी वो जिन चीज़ों को अभी समझता भी नहीं उनके बारे में बोलना, तो यहाँ पता चलता है। बालक की दृष्टि भूमि से उठ नहीं रही थी, अर्थात वह तनाव की स्थिति में था। बालक की आंखों में कृत्रिम और स्वाभाविक भावों की लड़ाई साफ झलक दिखाई दे रही थी, यानी उसके एक्सप्रेशन से पता चल रहा था कि उसको सब कुछ रटवा रखा है, उसको सब कुछ सिखा रखा है। अगला प्रश्न है, Balak Bach Gaya, उसने बचने की, उसके बचने की आशा है क्योंकि वह लड्डू की पुकार, यानी उसका लड्डू मांगना जीवित वृक्ष के हरे पत्तों का मधुर मरमर है, यानी ये उसकी पहचान कराना है कि जिस प्रकार एक जीवित वृक्ष अपनी पहचान करता कराता है हरे पत्तों के साथ, मरे काठ की अलमारी की सिर दुखाने वाली खड़खड़ाहट नहीं। और जब एक पेड़ जो है बेजान हो जाता है, उसके पत्ते झड़ जाते हैं, वो मर जाता है, तो उससे अलमारी बन जाती है। यहाँ इसका मतलब ये है। तो कथन के आधार पर बालक की स्वाभाविक प्रवृत्तियों का उल्लेख कीजिए। उसका उत्तर कुछ इस प्रकार लिखेंगे, बालक से उसके शिक्षक जो कुछ कहलवा रहे थे वो स्वाभाविक नहीं था, वो अस्वाभाविक था, वो नेचुरल नहीं था, वो अप्राकृतिक था। बालक से जब वृद्ध महाशय ने इनाम में मनपसंद वस्तु मांगने को कहा, तब इसके द्वारा लड्डू मांगा जाना उसकी बाल सुलभ स्वाभाविकता को इंगित करता है कि ये उसका बचपन है। इससे लेखक को लगा कि अभी इस बालक के बचने की आशा है, अर्थात इसका बचपन बचाया जा सकता है। अब ये पूरी तरीके से इनके हवाले नहीं हुआ है। जिस प्रकार जीवित वृक्ष हरे पत्तों के माध्यम से अपनी जीवंतता का परिचय देता है, उसी प्रकार बालक के लड्डू मांगने से उसकी स्वाभाविकता का पता चलता है। बालक को किसी स्वार्थवश नियमों के बंधन में बांधने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, यानी जो बच्चा जैसा उसको उसके हाल पर छोड़ देना भी नहीं चाहिए, लेकिन उसको किसी चीज़ के लिए प्रेशराइज या अपने स्वार्थ को साधने के लिए उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई बर्डन नहीं डाला जाना चाहिए। तो आशा करती हूँ प्रश्न उत्तर भी बहुत अच्छे से समझ आए होंगे। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में कोई और प्रश्न आते हैं या आपको कहीं और कोई और प्रश्न मिलते हैं जिनका उत्तर आप नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो आप मुझे कमेंट करके वो प्रश्न पूछ सकते हैं, मैं आपके उन प्रश्नों का उत्तर ज़रूर दूंगी। साथ ही साथ आशा करती हूँ पाठ आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आगे इसी प्रकार मैं वीडियोज़ आपको देती रहूँगी। इसके बाद जो अगली वीडियो होगी वो होगी घड़ी के पुर्जे की। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियोस के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।